हाय गाइस, आज हम लोग कंज्यूमर के बारे में बात करेंगे। कंज्यूमर का हमने ऑलरेडी देखा हुआ है, कंज्यूमर Routing आपने नहीं देखा तो उसको देख लीजिएगा पहले, तभी आपको ये समझ में आएगा। तो कंज्यूमर का जो बेसिक होता है वो हमने पहले से देखा हुआ है, बट यहाँ पर थोड़ा सा और डिटेल में हम लोग जानेंगे कि कंज्यूमर में कैसे इंटरनली चीज़ें काम कैसे कर रही हैं। तो Consumers का मैंने जो आपको बताया वो बताया है कि कंज्यूमर बेसिक यूनिट होता है चैनल कोड का, और ये Django व्यूज़ की तरह देखने में आपको लगेगा और थोड़ा सा फंक्शन भी इसका मिलता जुलता, मतलब इसका काम करने का तरीका थोड़ा सा मिलता जुलता है। कंज्यूमर आपको प्रोवाइड करता है कि आपके आपके कोड को ये स्ट्रक्चर करता है as a series of function में, जो कि कॉल होते हैं जब भी कोई इवेंट फायर होता है तब। और ये आप ये आपको अलाउ करता है कि आप अपना कोड सिंक्रोनस या फिर एसिंक्रोनस वे में लिख सकते हैं। ये हमने देखा हुआ था। हमने साथ में ये भी देखा था कि आप किस तरीके से कंज्यूमर को क्रिएट कर सकते हैं। कोई भी कंज्यूमर आप क्रिएट करते हैं तो वह सब क्लास बनेगा SyncConsumer का या फिर AsyncConsumer का। अगर आपको सिंक्रोनस कंज्यूमर बनाना है तो SyncConsumer को इनहेरिट करेंगे, अगर AsyncConsumer बनाना है तो AsyncConsumer को इनहेरिट करके अपना खुद का कंज्यूमर बनाएंगे। जैसे कि यहाँ पर SyncConsumer अगर मैं बनाता हूँ तो SyncConsumer क्या करेगा, हमारे कोड को सिंक्रोनसली रन करेगा। जैसे कि मैंने एक एग्जांपल लिया हुआ है, ऐप हमारा एक एप्लीकेशन है, उसके अंदर मैं एक फाइल मैंने बनाया Consumers डॉट पी वाई नाम का। इसमें मैंने पहले मैंने इंपोर्ट कर लिया SyncConsumer को, because मुझे ये यूज़ करना है इनहेरिट करते वक्त। कुछ और अगर आपको इंपोर्ट करना तो आप सारी चीज़ें इंपोर्ट कर सकते हैं। उसके बाद मैं अपना क्लास यहाँ पर बना रहा हूँ, क्लास का नाम रखा है माई SyncConsumer और ये इनहेरिट करता है SyncConsumer को। आप अपनी मर्जी से इसका कोई भी नाम रख सकते हैं, जो भी नाम रखना चाहें। इसके बाद इसमें पहला जो मेथड होता है या फिर हैंडलर हम लोग इसको बोलते हैं, वो होता है Websocket अंडरस्कोर कनेक्ट। इसमें दो पैरामीटर्स हैं, सेल्फ और इवेंट, जैसा कि आप देख सकते हैं। इसमें मैंने प्रिंट इस बार नहीं लिखा, प्रिंट लिखने के बजाय मैंने एक्चुअल कोड लिखा हुआ है, जो कि आप देख सकते हैं सेल्फ डॉट सेंड। और इसका टाइप आपको देखना ध्यान में रखना पड़ता है कि टाइप इसका क्या है, Websocket डॉट एक्सेप्ट। देखिए Websocket अंडरस्कोर कनेक्ट कब हैंडलर कब चलता है, जब इनिशियली क्लाइंट ओपन करना चाहता है कोई कनेक्शन, तब ये हमारा मेथड चल पड़ता है, ये हैंडलर चल पड़ता है। लेकिन सिर्फ ओपन करने से तो नहीं होगा ना, उसको तो एक्सेप्ट भी करना पड़ेगा। तो अगर कोई क्लाइंट रिक्वेस्ट कर रहा है कि मुझे कनेक्शन बनाना है, तो सर्वर को उस कनेक्शन को एक्सेप्ट करना पड़ता है, तभी कनेक्शन दोनों तरफ से जुड़ पाता है। तो एक्सेप्ट करने के लिए हम लोग ये वाला लाइन लिखते हैं कि सेल्फ डॉट सेंड और इसके टाइप में हम लोग लिखते हैं Websocket डॉट एक्सेप्ट। तो इससे कनेक्शन हमारा एक्सेप्ट हो जाता है। फिर अब अब कम्युनिकेशन हो सकता है टू वे, जैसे होना होता है वैसे। तो ये हम लोगों ने एक कोड लिख दिया कनेक्शन बनाने के बाद, एक्सेप्ट कर लिया कनेक्शन को। अभी दूसरा हम लोग यहाँ पर मेथड यूज़ करते हैं Websocket अंडरस्कोर receive. इसमें भी दो पैरामीटर हैं, सेल्फ और इवेंट। इसमें इवेंट में एक प्रॉपर्टी है, इवेंट में टेक्स्ट एक प्रॉपर्टी है, जिससे हमें जो क्लाइंट में मैसेज भेजता है वो हमें रिसीव होता है और उसको हम लोग चाहें तो डिस्प्ले कर सकते हैं या फिर यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है प्रिंट में कि मैसेज रिसीव्ड फ्रॉम क्लाइंट, ये तो टेक्स्ट एज it is दिखेगा, ये बस मैंने ऐसे ही लिख दिया हुआ है। लेकिन हमारा जो एक्चुअल मैसेज रहेगा वो रहेगा इवेंट और स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जो मैंने टेक्स्ट लिखा हुआ है यहाँ पर रहेगा। तो यहाँ पर से आपको जो क्लाइंट मैसेज भेजता है वो आपको रिसीव होता है। इस तरीके से आप उसको एक्सेस कर सकते हैं।
ये ध्यान में रखिए। अभी सिर्फ क्लाइंट ने जो सर्वर को भेजा वह सर्वर ने रिसीव किया और आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। सर्वर भी तो क्लाइंट को मैसेज भेजेगा, तो वह कैसे करते हैं, उसके लिए हम लोग लिखते हैं सेल्फ डॉट सेंड। उसके बाद यहाँ प्रॉपर्टी होता है टाइप, टाइप में इसका ध्यान रखिएगा कि Websocket डॉट सेंड लिखना होता है। ये एक तरीके का इवेंट है जो मैं आपको अभी आगे बताऊंगा। Websocket डॉट इवेंट जब अकर होगा तो इसके लिए एक हैंडलर चलेगा और उस हैंडलर में ऐसा कोड लिखा गया है कि ये जो टेक्स्ट प्रॉपर्टी में जो भी है मैसेज सेंड टू क्लाइंट, ये टेक्स्ट मैसेज क्लाइंट को सेंड हो जाएगा। यहाँ पर मैसेज सेंड टू क्लाइंट लिखा है, यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हैं अपनी मर्जी से। मैंने बस एक मीनिंगफुल टेक्स्ट लिखा हुआ है, आप अपना मर्जी से कोई भी जो भी मैसेज आप सेंड करना चाहते हैं क्लाइंट को वह आप लिख सकते हैं। देन ये हमारा बंद हो जाता है। तो इवेंट टेक्स्ट में जो क्लाइंट हमें देता है वह हमें रिसीव होता है, और यहाँ सेंड के अंदर जो टेक्स्ट लिखा हुआ है इसमें जो सर्वर क्लाइंट को भेजता है वह मैसेज यहाँ पर लिखना होता है। उसके बाद आप डिस्कनेक्ट का लिखते हैं। डिस्कनेक्ट में मैंने रेज किया हुआ है स्टॉप कंज्यूमर को, ताकि कोई हमें एक्सेप्शन और मिले ना। मतलब इसको मैंने रेज किया हुआ स्टॉप कंज्यूमर को, ये हमारे कंज्यूमर को स्टॉप करता है डिस्कनेक्ट करने के बाद। तो ये है एक प्रॉपर सा कंज्यूमर जो हम लोग अभी आगे भी देखेंगे, एग्जांपल जब करेंगे तब तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। बट इंटरनल कैसे कौन सा इवेंट, जैसे Websocket डॉट सेंड क्या है, ये एक्चुअली में है क्या और कैसे ये सारी चीज़ें हो रही हैं, ये हमें देखने की ज़रूरत है। इस तरीके से ए सिंक्रोनस अगर आप बनाते हैं तो वहाँ पर भी मैंने सेम कोड लिखा हुआ है, बस मैंने सभी में ए सिंक लगाया हुआ है, तो बाकी सारी चीज़ें सेम एज इट इज़ जैसे आपने पहले देखी वही इसमें भी है। तो ए सिंक्रोनस कंज्यूमर क्या करता है, ए सिंक एसिंक्रोनसली आपके कोड को एग्जीक्यूट करेगा। इसको बनाने के लिए कंज्यूमर डॉट पी फाइल में मैंने पहले इंपोर्ट किया AsyncConsumer को, फिर मैंने क्लास बनाया अपना माई AsyncConsumer नाम से, आप अपना नाम कोई भी रख सकते हैं। AsyncConsumer को ये इनहेरिट करके बनेगा। हमने ए सिंक यहाँ पर हैंडलर लिख दिया हुआ है Websocket अंडरस्कोर कनेक्ट। तो इनिशियली जब कनेक्शन का रिक्वेस्ट आएगा तो ये हमारा एग्जीक्यूट होगा। इसको एक्सेप्ट करना है तो आपको अवेट यहाँ लिखना पड़ेगा, ध्यान रखिएगा अवेट सेल्फ डॉट सेंड और टाइप में Websocket डॉट एक्सेप्ट लिखना है। तो ये इवेंट होगा। इस इवेंट में ऐसा कोड है कि आप कनेक्शन जो भी रिक्वेस्ट आ रहा है उसको एक्सेप्ट कर लीजिए। उसके बाद इसमें दूसरा है Websocket अंडरस्कोर रिसीव, ये भी एसिंक के थ्रू के साथ मैंने बनाया हुआ है। इसमें जो भी मैसेज आएगा क्लाइंट से हमारे पास यानी कि सर्वर के पास वो इवेंट टेक्स्ट में आपको मिल जाएगा। अगर सर्वर से क्लाइंट के पास भेजना है तो आप अवेट सेल्फ डॉट सेंड लिखकर यहाँ पर टेक्स्ट में लिख सकते हैं, जैसे मैसेज सेंड टू क्लाइंट में लिखा हुआ है। उसी तरीके से डिस्कनेक्ट का आप मैंने ए सिंक बनाया हुआ है और यहाँ पर रेज किया हुआ है स्टॉप कंज्यूमर। तो सेम है, बस इसमें सिर्फ ए सिंक मैंने लिखा हुआ है और एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं। अब जो हैंडलर्स हैं पहले उसको देख लेते हैं, जैसे websocket connect self event हमने देखा था। तो ये हैंडलर कॉल होता है जब क्लाइंट इनिशियली ओपन करता है कनेक्शन और websocket handshake about to finish होता है, मतलब फिनिश होने ही वाला होता है, उस वक्त ये हमारा एग्जीक्यूट होता है ये हैंडलर, और इसके अंदर जो कोड लिखेंगे वह एग्जीक्यूट आपको आपको दिखाई देगा, मतलब जो भी इसका लॉजिक होगा वो आपको एग्जीक्यूट होकर मिलेगा।
इस तरीके से दूसरा एक होता है Websocket अंडरस्कोर रिसीव, इसमें भी सेल्फ इवेंट जो पैरामीटर है, ये हैंडलर चलता है तब जब क्लाइंट से डेटा रिसीव होता है। जब क्लाइंट को डेटा भेजे तो ये हमारा एग्जीक्यूट होता है, ये हैंडलर, ठीक है। इसके बाद Websocket डिस्कनेक्ट है, जब क्लाइंट डिस्कनेक्ट कर दे कनेक्शन या सर्वर डिस्कनेक्ट कर दे सर्वर, या फिर कनेक्शन ऑटोमेटिकली लॉस्ट हो जाए तो उस केस में हमारा डिस्कनेक्ट चलता है। अब यहाँ जो आप एक चीज़ देखते हैं जैसे Websocket अंडरस्कोर कनेक्ट या फिर websocket underscore receive, websocket underscore disconnect, ये हैंडलर है। ये हैंडलर है तो इसका कोई कोई ना कोई इवेंट जरूर होगा, उस इवेंट के अकर होने पर ये हमारा हैंडलर चलता है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि जब भी कोई कनेक्शन ओपन होता है तो हमारा चलता है Websocket अंडरस्कोर कनेक्ट। तो एक इवेंट अकर हुआ कनेक्शन ओपन होने का तो हमारा हैंडलर चला Websocket अंडरस्कोर कनेक्ट। उस तरीके से एक इवेंट अकर हुआ मैसेज रिसीव होने का क्लाइंट से तो हमारा हैंडलर चला Websocket अंडरस्कोर रिसीव। उस तरीके से एक हमारा इवेंट चला कि डिस्कनेक्ट होगा तो उसके लिए हैंडलर चला Websocket अंडरस्कोर डिस्कनेक्ट। तो वह इवेंट कौन कौन सा है वह हम लोग अब देखेंगे, लेकिन उससे पहले एक चीज़ और समझ लीजिए आप यहाँ पर, ये consumers are structured around a series of named method corresponding to the type value of the message they are going to receive with any dot replaced by underscore. जैसे कि अभी तक हम लोग देखते हुए आ रहे हैं कि websocket dot connect message, अगर ये हमारा websocket dot connect message is handled by websocket underscore connect, तो Websocket डॉट कनेक्ट ये इवेंट भी इसको कह सकते हैं आप। एक्चुअली इसको मैसेज ही टेक्निकली कहा जाता है, बट हम लोग इवेंट मानकर चलते हैं कि websocket dot connect event जब होता है तब हमारा हैंडलर चलता है Websocket अंडरस्कोर कनेक्ट। यानी कि इसका लिखने का तरीका देख लीजिएगा आप लोग, ध्यान में रखिएगा ताकि आपको भविष्य में काम आएगा कि Websocket डॉट कनेक्ट लिखा हमारा इवेंट या फिर हमारा मैसेज, तो उसका जो हैंडलर लिखना है हमें वो लिखना है Websocket अंडरस्कोर कनेक्ट, यानी कि डॉट को रिप्लेस कर देना है अंडरस्कोर से। भविष्य में आपको इसका इसका मतलब खुद का हैंडलर आपको लिखना पड़ेगा भविष्य में, अभी नहीं, बट आपको ये समझ के रखना पड़ेगा कि इस तरीके से Websocket डॉट कनेक्ट लिखते हैं तो उसका जो हैंडलर बनेगा वो आपको बनेगा Websocket अंडरस्कोर कनेक्ट। ओके जी, तो ये ध्यान में रखिए। अभी देखते हैं इवेंट्स हम लोग, जैसे कनेक्ट पे इवेंट बनता है, receive event, connect receive event हम लोग इसको बोलते हैं। ये send sent to the application when the client initially opens a connection and is about to finish the WebSocket handshake. तो Websocket डॉट कनेक्ट ये इवेंट चलता है, तो हमारा कौन सा मेथड चलता है, Websocket अंडरस्कोर कनेक्ट। ठीक है, तो टाइप में हमने लिखा हुआ है, ये एक्चुअली बना कर दिया गया हमें, हम लोगों ने लिखा हम लोगों ने लिखा हुआ नहीं है, यह बना कर मिलता है कि Websocket डॉट connect event जब भी हमारा चले, ये कब चलेगा, जब इनिशियली क्लाइंट ओपन करता है कोई कनेक्शन, तब ये इवेंट चला। मान लीजिए मैं इसको इवेंट ही बोल रहा हूँ, इस बुकिश वर्ड में इसको मैसेज भी कहा गया है, तो मैं इवेंट मानकर चल रहा हूँ क्योंकि सबको अच्छे से समझ में आएगा इसीलिए। तो ये इवेंट चला, तो इसका जो हैंडलर है Websocket अंडरस्कोर कनेक्ट, मैंने आपको बताया था कि टाइप में अगर Websocket डॉट कनेक्ट लिखा हुआ है तो इसका हैंडलर बनेगा Websocket अंडरस्कोर कनेक्ट। तो वह हमारा हैंडलर चलता है और उसमें ऐसा कोड लिखा हुआ है कि वह कनेक्शन आ रहा है तो उस कनेक्शन को हैंडल करना है। तो ये हमारा पहला इवेंट होगा। उसी तरीके से दूसरा इवेंट होगा accept event, accept send event. ये देखिए, ये सेंट बाय एप्लीकेशन, ये एप्लीकेशन के द्वारा सेंड किया जाता है जब भी एप्लीकेशन को लगे कि हाँ जो इनकमिंग कनेक्शन आ रहा है उसे मुझे एक्सेप्ट करना है, इसका जो टाइप होता है वो होता है Websocket डॉट एक्सेप्ट। इसके साथ ही इसमें कुछ और होते हैं, जैसे आप सब प्रोटोकॉल लिख सकते हैं, आप हेडर्स लिख सकते हैं अगर आपको लिखना, आपको लिखना है तो इसमें नेम वैल्यू का आप इस तरीके से लिस्ट बना कर देते हैं, where name is a header name and value is a header value. तो अगर आपको जैसे आप कनेक्शन को एक्सेप्ट कर रहे हैं तो उसमें आपको अगर हेडर पास करना है तो आप उसको इसके अंदर में लिख सकते हैं। और इसको लिखते कैसे हम लोग, सेल्फ डॉट सेंड, जिसका हमको पता है सेल्फ डॉट सेंड लिखना है, और फिर हमारा टाइप होता है Websocket डॉट एक्सेप्ट, ये हमारा चलता है। ये इवेंट हम लोग लिखते हैं, जब भी चलता है तो ये हमारा कनेक्शन एक्सेप्ट हो जाता है। हम्म, समझ में आ रहा है मेरी बातों को? मेरी बात मैं कह रहा हूँ कि एक्सेप्ट सेंड इवेंट आपको लिखना होता है, ये लिखना पड़ता है आपको। इसका हैंडलर डिफाइन है, आपको सिर्फ ये इवेंट लिखना है कि आपको कब एक्सेप्ट करना है कनेक्शन को। तो मैंने आपको देखा था कि कनेक्ट मेथड जो हमारा है Websocket अंडरस्कोर कनेक्ट, उसके अंदर हम लोग लिखते हैं टाइप Websocket डॉट एक्सेप्ट। इसको सेंड के साथ लिखना होता है बिकॉज ये सेंड इवेंट है, एक्सेप्ट सेंड इवेंट है, इसी वजह से ये सेंड करेगा, एप्लीकेशन सेंड करता है क्लाइंट को कि हाँ मुझे ये कनेक्शन रिसीव करना है। इस तरीके से और देखिए, और हमारे पास रिसीव receive Event है, ये सेंड टू एप्लीकेशन, ये एप्लीकेशन को सेंड किया जाता है when data message is received from client. जब क्लाइंट से मैसेज हमें रिसीव होता है, जब क्लाइंट से हमें डेटा मैसेज रिसीव होता है तो हमारा ये इवेंट चलता है। मैं जब हमें कहता हूँ तो सर्वर आप मान कर चलिए, फिर एप्लीकेशन आप मान कर चलिए। इसका जो टाइप होता है वो होता है Websocket डॉट रिसीव, जिससे हमें websocket underscore receive handler हमारा चलता है। तो जब आप डेटा रिसीव करते हैं, आप मीन्स जब सर्वर या एप्लीकेशन डेटा रिसीव करता है क्लाइंट से, तो ये इवेंट चलता है Websocket डॉट रिसीव, जिससे हमारा जो हैंडलर चलता है वो चलता है Websocket अंडरस्कोर रिसीव। इसमें कुछ और प्रॉपर्टीज़ है, जैसे बाइट है, अगर आपको बाइट्स भेजना होता तो मतलब बाइनरी मोड में अगर आपको डेटा भेजना होता है तो उस केस में, या फिर टेक्स्ट भी होता है जिस पे आप मैसेज कंटेंट आपका रहता है। द नेक्स्ट इवेंट है हमारा सेंड सेंड इवेंट। ये सेंड बाय द एप्लीकेशन, तो ये एप्लीकेशन के द्वारा सेंड किया जाता है क्लाइंट को जो भी डेटा मैसेज हो, यानी कि अगर क्लाइंट रिसीव करता है मैसेज सर्वर से, या फिर आप ऐसे कह सकते हैं कि जब एप्लीकेशन या सर्वर डेटा मैसेज भेजता है क्लाइंट को, तब ये इवेंट हमें चलाना पड़ता है Websocket डॉट सेंड। तो ये इवेंट चला और जो भी मैसेज होता है वो आप मैसेज दे सकते हैं। अगर बाइनरी है तो आप बाइट्स लिखिएगा, अगर टेक्स्ट है तो आप टेक्स्ट लिखेंगे। ठीक है जी, तो ये हमारा एक और इवेंट हो गया। इसी तरीके से एक और इवेंट है डिस्कनेक्ट का, जो कि बहुत ही ईजी है। ये sent to application when either connection to the client is lost, either from the client closing the connection, the server closing the connection और लॉस ऑफ द सॉकेट। तो कोई भी होता है क्लाइंट कनेक्शन बंद करे या फिर सर्वर बंद करे या फिर किसी भी वजह से कनेक्शन अगर लॉस्ट होता है तो हमारा ये चलता है। इसका जो टाइप होता है वो होता है Websocket डॉट डिस्कनेक्ट, जिससे कि हमारा हैंडलर चलता है Websocket अंडरस्कोर डिस्कनेक्ट। इसका आप इसका एक और प्रॉपर्टी होता है कोड, जिसमें स्पेसिफिक कोड आप लिख सकते हैं क्लोज होने पर या फिर डिस्कनेक्ट होने पर। एक और इवेंट होता है जो कि हमने अभी तक यूज़ नहीं किया, क्लोज इवेंट।
close send event, ये एप्लीकेशन द्वारा सेंड किया जाता है सर्वर को बताने के लिए कि कनेक्शन को क्लोज कर देना है। अभी देखिए मैं कभी-कभी एप्लीकेशन की जगह पर सर्वर बोल देता हूँ, तो ऐसा आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि जैसे कि इस सेंटेंस में लिखा गया कि एप्लीकेशन सर्वर को बता रहा है, तो एप्लीकेशन और सर्वर यहाँ अलग-अलग चीज़ हो गई, लेकिन मैंने एप्लीकेशन को कई बार सर्वर भी कहा है। तो आप एक ओवरऑल आइडिया लेकर चलिए कि जो आपका कोड काम करता है वो आपका सर्वर काम कर रहा होता है, और जो आप फ्रंट एंड से भेजेंगे वो आपका क्लाइंट काम करेगा। ये मेरा एक बेसिक आइडिया है ताकि आपको अच्छे से समझ में आए और आसान तरीके से समझ में आए, क्योंकि अगर मैं एक एप्लीकेशन रखूँगा, फिर सर्वर रखूँगा, फिर क्लाइंट रखूँगा, तो तीन तीन चीज़ें हो जाएंगी, फिर आपका दिमाग कंफ्यूज हो जाएगा। तो मैंने इसको ईजी बनाने की कोशिश की है, तो ज़्यादा मतलब कन्फ्यूज़न नहीं होना है और टर्मिनोलॉजीज़ में ज़्यादा जाना नहीं है अभी के लिए, तो जब तक आप कोड में कंफर्ट ना हो जाए। तो टाइप में रहिए और टाइप में websocket डॉट क्लोज हम लोग इसमें लिखते हैं, ये हमें लिखना पड़ेगा, हमें सेंड इवेंट के साथ इसको लिखना पड़ेगा। जब भी आप क्लोज करना चाहें तब आप कोड में इसलिए इसमें लिख सकते हैं और रीज़न भी लिख सकते हैं टेक्स्ट के तौर पर, जैसे मैंने नो नीड यहाँ पर लिखा हुआ है। तो ये सारे इवेंट्स हैं इसमें। अभी इसमें से काफ़ी सारे इवेंट्स हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं, जैसे Websocket डॉट एक्सेप्ट हमने देखा है, Websocket डॉट कनेक्ट देखा है, Websocket डॉट रिसीव देखा है, Websocket डॉट डिस्कनेक्ट हमने देखा है, और भी कुछ कुछ चीज़ें हमने देखी हुई हैं। बाकी जो चीज़ें बची हुई मैं आपको दिखा दूंगा। क्लोज़ में आपको नहीं दिखाऊंगा। देखिए क्लोज़ कहाँ होता है यूज़ आप बताता हूँ। अगर आप फोर्सफुली कहीं पर कनेक्शन को क्लोज़ करना चाहें तो आप क्लोज़ इवेंट का यूज़ कर सकते हैं, यानी कि Websocket डॉट क्लोज़ का यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल कनेक्शन मैंने बनाया और दो तीन एग्जीक्यूशन के या फिर एक्सेप्ट करने के बाद मुझे तुरंत ही इसको बंद कर देना है, तो मैं वहाँ पर सेंड कर दूंगा टाइप लिखकर Websocket डॉट क्लोज, जैसे आप Websocket डॉट एक्सेप्ट लिखते हैं बिल्कुल वैसे ही। या फिर कुछ डेटा रिसीव होने के बाद ही मैं इसको क्लोज़ करना चाहता हूँ तो मैं इसको क्लोज़ कर सकता हूँ, तो उस केस में आप क्लोज़ का यूज़ कर सकते हैं। और ये भी आपको देखने को मिल ही जाएगा कहीं ना कहीं, तो मैं बता ही दूंगा, मे बी यहाँ नहीं तो जेनेरिक कंज्यूमर में कहीं ना कहीं तो इसको हम लोग देख लेंगे। सो ये तो पूरा का पूरा थ्योरी, काफ़ी लंबा सा थ्योरी हो गया, और मुझे उम्मीद है कि आपको कंज्यूमर का पूरा कॉन्सेप्ट बिहाइंड द सीन क्या होता है, कैसे क्या मीनिंग होता है जब आप टाइप Websocket डॉट एक्सेप्ट लिखते हैं, इसका क्या मीनिंग होता है, इसका उसके बेस पर कौन सा हैंडलर चलता है, ये सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो गई होंगी जो बिहाइंड द सीन वर्क होता है वह। अभी हम लोग इसी चीज़ का एक प्रैक्टिकल देख लेते हैं और फिर इसको जल्दी से रैप अप करते हैं। तो मैं वर्क करने वाला हूँ वर्क ऑन डीसी में, जो मेरा ई एन वी था उस पर मैंने उस पर मैं उस पर लॉगिन हूँ, यानी कि ई एन वी पे मैंने स्विच कर लिया अपने डी सी एन वी पे। इससे मेरा Django इंस्टॉल है, Django चैनल इंस्टॉल है। अब यहाँ पर मुझे एक नया प्रोजेक्ट बनाना पड़ेगा, तो Django dash Django dash admin start project, और प्रोजेक्ट का नाम रखते हैं जी एस, कितना हो जाएगा फोर, फोर्थ लेसन है ये हमारा, तो जी एस फोर लेसन से मानकर नहीं चलना, ये ऐसे ही मैंने नंबर दे दिया हुआ ताकि आपको समझने में आसानी हो। तो इंटरफेस क्या मैंने ये हमारा बन गया एक जी एस फोर। अब देख सकते हैं इसके अंदर में हम लोग बनाएंगे, पहले इसके अंदर चलते हैं सी डी जी एस, इसके अंदर एक एप्लीकेशन बनाएंगे, तो Python manage dot P Y start app, और एप्लीकेशन का नाम रखेंगे क्या ऐप, अपनी मर्जी से एप्लीकेशन का नाम कुछ भी रख सकते हैं। ऐप बन गया। अभी ऐप को थोड़ा सा सेटिंग कर लेते हैं हम लोग यहाँ पर Django Channels के जो भी सेटिंग्स हैं वह, उसके बाद कंज्यूमर बनाना शुरू करेंगे। तो सेटिंग्स पर फाइल में आते हैं और यहाँ पर हमें सबसे पहले ऐप्स में, इंस्टॉल ऐप्स में यहाँ पर लिखना है चैनल्स। तो ये चैनल्स लिखा, कॉमा लिखना है, उसके बाद नीचे आते हैं और अपना जो ऐप है हमारा, जो कि हमने ऐप नाम से ही बनाया हुआ है, उसी को हम लोग यहाँ पर लिख देंगे। ये करने के बाद हमें नीचे यहाँ पर ये भी सेटअप करना है कि अब विस्की नहीं एसगी यूज़ होगा, तो उसके लिए हम लोग यहाँ पर ए एसगी इसको कर देंगे और यहाँ पर डब्लू के बजाय ए कर देंगे, इसको सेव कर देते हैं। तो ये हो गया। अभी और कुछ भी यहाँ पर सेटअप करने की आवश्यकता नहीं, इसको करते हैं क्लोज। और एसगी फाइल में हमें सेटअप करना है, तो एसगी फाइल में मैं क्विकली सेटअप करता हूँ, मैंने कई बार आपको ये दिखाया हुआ अभी तक, तो इसको हम लोग क्या करते हैं क्विकली कर लेते हैं। देखिए मैंने क्या किया, इंपोर्ट किया ओएस को, ये तो इंपोर्ट होता है पहले से। हमने अपना क्या किया, हमने अपना ये राउटिंग से हमने इंपोर्ट किया प्रोटोकॉल टाइप राउटर और यूआरएल राउटर, और हमने अब हम लोग अपना एक राउटिंग फाइल बनाएंगे जो कि अब हमने अभी तक हमने बनाया नहीं है, हम लोग उसको बनाएंगे अभी ऐप, अपने ऐप के अंदर में, यानी कि इस फोल्डर के अंदर में भी हम लोग बनाएंगे राउटिंग नाम का। उसको हमने बस यहाँ पर Websocket में पॉइंट किया हुआ है। तो हमने यहाँ पर एप्लीकेशन लिखा, प्रोटोकॉल टाइप राउटर लिखा हुआ, एच टी तो एज it is जैसे था वैसे ही रहेगा। यहाँ पर Websocket हमने एक नया लिखा यूआरएल राउटर का यूज़ करके, जो भी हमारा राउटर होगा Websocket के से रिलेटेड, वो हम लोगों ने यहाँ पर पॉइंट कर दिया हुआ। तो, तो बस इतना ही एस में आपको सेटिंग करना है, इसको करते हैं क्लोज। और हमारा काम बचा हुआ है कि हम लोग कंज्यूमर बनाया, कंज्यूमर का राउटिंग यहाँ पर क्रिएट करें। तो दो फाइल्स में बनाने की आवश्यकता है। पहला फाइल है Consumers डॉट पी वाई, जिसमें हमारे सारे Consumers होंगे, और दूसरा फाइल Consumers का राउटिंग करेंगे, तो उसके लिए हमें राउटिंग, राउटिंग डॉट पी वाई बनाना है। तो ये दो फाइल मैंने बना लिया। हमारा जो टॉपिक बनेगा आज का Consumers डॉट पी वाई फाइल में मैं लिख रहा हूँ टॉपिक जो भी है, टॉपिक है हमारा कि more on consumer and routing. Like routing में कुछ खास हमें देखने को नहीं मिलेगा, हमें ज़्यादा ज़्यादातर ज़्यादातर चीज़ें हमें देखने, देखने को मिलेगी कंज्यूमर जो हमने थ्योरी में देखा बस वही हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं। तो सबसे पहले इंपोर्ट करते हैं SyncConsumer और AsyncConsumer को। तो मैंने इंपोर्ट कर लिया SyncConsumer और AsyncConsumer, साथ में मैंने स्टॉप कंज्यूमर को इंपोर्ट करा जो हम लोग डिस्कनेक्ट करते वक्त लिखते हैं, एक्सेप्शन रेज करते हैं। उसके बाद हम लोग सिंपली क्लास बनाएंगे। तो यहाँ पर क्लास हम लोग क्रिएट करते हैं, क्लास लिखा और क्लास का नाम हम लोग अपने मर्जी से कुछ भी रख सकते हैं, बट मैं यहाँ पर माई SyncConsumer ही इसका नाम रख रहा हूँ, माई SyncConsumer. और ये इनहेरिट करके बनेगा SyncConsumer को, तो यहाँ पर SyncConsumer हमें लिखना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर हम लोग अपना मेथड्स लिखना शुरू करेंगे, या हैंडलर लिखना शुरू करेंगे। तो डी ई एफ लिखा और सबसे पहला हमारा जो हैंडलर है वह है websocket अंडरस्कोर कनेक्ट, और ये किस इवेंट पे चलता है, websocket dot connect event जब हमारा चलता है तब ये हैंडलर हमारा चलता है। और ये हैंडलर एक्चुअली में ये इवेंट चलता कब है, ये इवेंट तब चलता है जब क्लाइंट इनिशियली कनेक्शन को ओपन करने के लिए हमें कहता है तब। इसमें दो पैरामीटर होते हैं, तो सेल्फ और इवेंट। उसके बाद इसके अंदर मैं प्रिंट लिख सकते हैं, मैं प्रिंट यहाँ प्रिंट भी आपको लिख कर दिखाऊंगा, हालांकि मैंने पीपीटी में आपको नहीं दिखाया था, मगर यहाँ पर अगर हम लोग प्रिंट लिखेंगे तो हमें अच्छे तरीके से चीज़ें समझ में आएगी। तो Websocket कनेक्टेड और डॉट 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 और इवेंट भी मैं प्रिंट कर देता हूँ। तो इवेंट में आपको दिखाई देगा कि क्या है, कुछ है या नहीं है। तो सिर्फ कनेक्शन को ओपन करने से ये हमारा कॉल हो जाता है, लेकिन कनेक्शन को एक्सेप्ट, एक्सेप्ट भी करना पड़ेगा। तो एप्लीकेशन के द्वारा इसको एक्सेप्ट किया जाएगा जो भी इनकमिंग कनेक्शन आ रहा है हुआ, तो उसको हम लोग उसको किस तरीके से एक्सेप्ट करेंगे, इसके लिए हम लोग सेल्फ डॉट सेंड यहाँ पर यूज़ करेंगे।
और यहाँ पर हमें लिखना पड़ेगा एक टाइप, टाइप मीन्स एक इवेंट हमारे यहाँ पर चलेगा और ये इवेंट होगा Websocket डॉट एक्सेप्ट। इस इवेंट पे हमें हमारा कनेक्शन एक्सेप्ट हो जाएगा। ये इवेंट चलेगा तो इसके इससे रिलेटेड जो भी हैंडलर होगा वह चलेगा और उसमें कोड लिखा होगा कि आपको एक्सेप्ट करना है कनेक्शन। तो यहाँ तक ये हमारा काम हो गया। अभी ये हमारा हो गया कि हमारा जब भी इनिशियल कनेक्शन आएगा तो ये हमारा चलेगा, इसके अंदर ही हमने एक्सेप्ट करने का कोड लिख दिया तो एक्सेप्ट हो जाएगा और हमारा कनेक्शन क्रिएट हो जाएगा टू वे का। अब हम लोग यहाँ पर रिसीव का लिखेंगे तो यहाँ पर Websocket connect के बजाय यहाँ पर रिसीव मैं लिख देता हूँ, रिसीव, और यहाँ पर हम लोग सेल्फ कॉमा इवेंट इस तरीके से लिखेंगे और हमें यहाँ पर एक प्रिंट लिखना है तो मैं प्रिंट यहाँ पर लिख देता हूँ। प्रिंट में हम लोग लिखेंगे मैसेज रिसीव्ड, because ये कब चलता है Websocket रिसीव्ड, ये तब चलता है जब क्लाइंट से हमें कोई मैसेज मिलता है, कोई मैसेज रिसीव होता है तब। क्लाइंट से जब एप्लीकेशन को कोई मैसेज रिसीव होता है तब हैंडलर ये हमारा चलता है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं मैसेज रिसीव्ड फ्रॉम क्लाइंट, लिख दिया इसको कॉमा और इवेंट में जो भी होगा वह हमें मिल जाएगा। उसके बाद इवेंट में एक्चुअली इवेंट टेक्स्ट में हमारा मेन टेक्स्ट रहता है, तो आप चाहें तो इसको प्रिंट कर सकते हैं इवेंट और इस तरीके से टेक्स्ट लिख कर, जिसको मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। उसके बाद ये तो जो क्लाइंट ने भेजा वह डेटा आपने यहाँ पर एक्सेस किया और उसको आप कैसे एक्सेस करेंगे वो हमने देखा। लेकिन अगर एप्लीकेशन क्लाइंट को भेजता है कोई डेटा तो वह भेजेगा कैसे, उसको भेजने के लिए सेल्फ डॉट सेंड और यहाँ पर जो इवेंट हमारा चलेगा, इवेंट आप इसको मैसेज भी कह सकते हैं, टाइप, और यहाँ पर हमारा ये हो जाएगा Websocket डॉट सेंड। इसको कॉमा दीजिए और क्या मैसेज होगा या फिर कोई क्या हमारा टेक्स्ट रहेगा वो हम लोग टेक्स्ट प्रॉपर्टी में यहाँ पर लिखते हैं। और टेक्स्ट में सिंपली अभी सिर्फ टेक्स्ट दे रहा हूँ, टेक्स्ट में ये दे रहा हूँ कि message from application message send to client ये लिखते हैं। तो ये मैसेज हम लोग सेंड कर रहे हैं क्लाइंट को। फ्रॉम एप्लीकेशन भी आप यहाँ लिख सकते हैं कि message send to client from application. उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको बस समझ में आना चाहिए कि जो हमें क्लाइंट भेजता है वह हमें इस तरीके से रिसीव होता है, और अगर एप्लीकेशन को क्लाइंट को भेजना हो, एप्लीकेशन से क्लाइंट में भेजना हो, तो उस केस में हम लोग सेंड का यूज़ करेंगे और टाइप में हमें Websocket डॉट सेंड लिखना है। उसके बाद हम लोग यहाँ पर जो भी लिखेंगे वह क्लाइंट को रिसीव हो जाएगा। बस ये ध्यान में रखना है और बाकी इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। तो बाकी का आगे का डिस्कनेक्ट हमारा बचेगा, उस डिस्कनेक्ट को देख लेते हैं। तो यहाँ पर हम लोग इसको इसमें आते हैं, इंडेंट प्रॉपर तरीके से करना है, Websocket connect की जगह पर डिसकनेक्ट लिखना है, डिस्कनेक्ट, और इसमें भी सेल्फ कॉमा इवेंट और यहाँ पर आपको प्रिंट आप लिख सकते हैं, लिखना ही चाहिए आपको, मतलब अभी जब तक आप सीख रहे हैं तब तक, बाकी उस प्रोडक्शन में तो नहीं लिखना है। Disconnected, disconnected, okay, dot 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 दे देता हूँ तीन बार और यहाँ पर कॉमा देकर इवेंट, ओके। उसके बाद रेज कर देते हैं स्टॉप कंज्यूमर को, स्टॉप कंज्यूमर, ये हमारा रेज हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा SyncConsumer बन के तैयार है, बस हमें इसमें चेक करने की ज़रूरत है और हमारा काम हो जाएगा। तो एक बार फिर से समझ लीजिए क्यों मैं इतना डिटेल में समझा रहा हूँ, क्योंकि कन्फ्यूज़न होता है और आपको दिमाग में ये क्लियर रखना है कि ये कब कॉल होता है, ये कब कॉल होता है, ये सब। तो जैसे ही क्लाइंट रिक्वेस्ट भेजा, ये हमारा कॉल हुआ। अब हमें उस रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करना है या नहीं करना है वह यहाँ से डिसाइड होता है। तो जैसे आप ये हमारा एग्जीक्यूट होगा तो कनेक्शन हमारा एक्सेप्ट हो जाएगा और टू वे कम्युनिकेशन हमारा बन जाएगा। अब क्लाइंट कोई मैसेज भेजेगा, क्लाइंट एप्लीकेशन के पास कोई मैसेज भेज रहा है, जैसे मैसेज भेजेगा ये एग्जीक्यूट हो जाएगा, जिससे आपको ये दो चीज़ें दिखाई देंगी। अब एप्लीकेशन को एप्लीकेशन से क्लाइंट में भेजना है, एप्लीकेशन से क्लाइंट में भेजना है कोई मैसेज, तो उसके लिए हम लोग सेल्फ डॉट सेंड और Websocket डॉट सेंड ये यूज़ करेंगे और यहाँ पर जो भी मैसेज देना वो दे सकते हैं। तो ये मैसेज चला जाएगा क्लाइंट के पास। रिसीव करने के लिए यहाँ पर ये आता है इवेंट टेक्स्ट, और सेंड करने के लिए आपको इस तरीके से लिखना होता है। और इधर नीचे डिस्कनेक्ट होते वक्त हमारा ये होगा। इसको चलिए सेव करते हैं और इसको एग्जामिन करके देखेंगे। उससे पहले हमें इसका राउटिंग लिखना पड़ेगा, तो यहाँ पर राउटिंग डॉट पी वाई फाइल में आते हैं और यहाँ से इंपोर्ट कर लेते हैं दो चीज़ें। उसके बाद हम लोग यहाँ से Websocket कोई भी नाम आप लिख सकते हैं, मैंने ये लिख दिया। और यहाँ पर हम लोग अपना पाथ लिख देंगे। पाथ जैसा हम लोग अभी तक बनाते हुए आ रहे हैं बिल्कुल वैसा ही हम लोग लिखेंगे। पाथ लिखा W S slash S C slash consumers dot my sync consumer dot as S ये लिखा मैंने, सेव कर दिया। तो ये हमारा काम हो गया, ठीक है। अभी हम लोग इसमें हिट कर सकते हैं ये Websocket में, और इसमें हिट करने से हमारा माई SyncConsumer चलेगा, ये कंज्यूमर और कनेक्शन बनेगा तो ये कोड एग्जीक्यूट होगा, रिसीव होगा तो ये, सेंड होगा तो ये, और डिस्कनेक्ट होगा तो ये। चलिए इसको चेक करते हैं। तो यहाँ पर python manage dot P Y run server करके इसको रन कर लेते हैं। इसमें कोई इशू नहीं है। देखिए इसकी से हमारा ये चल रहा है। इसको टेस्ट, इसको इस Websocket को टेस्टिंग करने के लिए हम लोग यहाँ पर पोस्टमैन का यूज़ करेंगे। तो पोस्टमैन मैं ओपन कर लेता हूँ। देखिए पोस्टमैन मेरा ओपन हो रहा है। लॉगिन होना बहुत ज़रूरी है। पोस्टमैन मेरा पोस्टमैन ऑलरेडी लॉगिन है, मैंने लॉगिन करके आपको एक बार दिखाया बहुत पहले ही, मेरा लॉगिन है। और यहाँ पर मेरा, यहाँ पर आपको न्यू में जाना है। न्यू में जाने के बाद यहाँ पर Websocket रिक्वेस्ट में क्लिक कीजिएगा तो आपको इस तरीके से ओपन होकर दिखाई देगा। अभी बस यहाँ पर अपना यूआरएल लिखिए, जो कि मैंने लिखा हुआ है W S colon slash slash एक सौ सत्ताईस dot zero dot zero dot one और एट थाउजेंड पोर्ट पर, और डब्ल्यू एस एस सी लिखना है, ना कि ए सी। तो एस सी मैंने लिख दिया, यानी कि यहाँ जो रूट हम लोगों ने लिखा हुआ था बस यही लिखना होता है।
और लोकल में है तो एक सौ सत्ताईस दशमलव ज़ीरो दशमलव ज़ीरो दशमलव वन और एट थाउजेंड पोर्ट पर ये हमारा चल रहा है। और यहाँ पर प्रोटोकॉल हम लोग डब्ल्यू एस यूज़ करेंगे, ना कि एच टी टी पी। तो बस इसको कनेक्ट करते हैं और स्लैश यहाँ पर लगाना ज़रूरी है आगे में, तो ये ध्यान में रखिएगा। कनेक्ट में क्लिक किया, देखिए हमारा ये कनेक्टेड बता रहा है। और यहाँ पर अगर हम लोग देखेंगे टर्मिनल में, तो यहाँ पर टर्मिनल में आपको दिखाई देगा, देखिए Websocket कनेक्टेड और हमें जो हमारा इवेंट है वो हमें दिखाई दे रहा है Websocket डॉट कनेक्ट। उसके बाद हमारा कनेक्ट हो गया। इससे अभी हम लोग कोई मैसेज भेजेंगे, मैसेज भेजेंगे, देखिए हम जैसे हमने कनेक्ट किया वैसे ही हमारा ये चला Websocket कनेक्टेड, जिससे कि आपको टर्मिनल में ये दिखाई देता है। ओके, हमारा कनेक्शन एक्सेप्ट हो चुका है। अगर एक्सेप्ट नहीं होता तो हमारा ये डिस्कनेक्ट हो जाता ऑटोमेटिकली। तो एक्सेप्ट हो चुका है, कम्युनिकेशन हो सकता है, तो आप डेटा रिसीव और सेंड आप कर सकते हैं। तो चलिए आपको डेटा डेटा रिसीव करके दिखाता हूँ, यानी कि डेटा क्लाइंट से एप्लीकेशन के पास भेज कर दिखाता हूँ। तो हमारा क्लाइंट कौन है, क्लाइंट अभी ये वेब ये पोस्ट में है, तो यहाँ से हम लोग मैसेज भेजेंगे। मैसेज भेज रहा हूँ, मैं क्लाइंट हूँ, इसे लिखिए मैं क्लाइंट हूँ, मैसेज भेज रहा हूँ। इतना लंबा सा हमने मैसेज लिख दिया। टेक्स्ट मैसेज में भेज रहा हूँ, मैं क्लाइंट हूँ, मैसेज भेज रहा हूँ। और यहाँ पर सेंड का बटन दिया, मैं सेंड में क्लिक कीजिएगा, देखिए जो मैसेज जाता है आपको अप एरो के साथ दिखाई देता है, मैं क्लाइंट हूँ, मैसेज भेज रहा हूँ। जैसे हमने मैसेज को भेजा वैसे ही क्या हुआ कि ये Websocket रिसीव जो हमारा है, अगर नीचे कर देता हूँ मैं, Websocket रिसीव हमारा ऑटोमेटिकली चलता है और आपको दिखाई देगा प्रिंट में मैसेज रिसीव्ड फ्रॉम क्लाइंट और ये इवेंट। देखिए यहाँ पर मैसेज रिसीव्ड फ्रॉम क्लाइंट और जो इवेंट था वो यहाँ पर दिखाई देता है आपको। अभी इवेंट में टेक्स्ट एक प्रॉपर्टी है जिस पे एक्चुअल मैसेज हमें दिखाई देता है जो क्लाइंट हमें भेजता है, तो उसी को उसको भी मैंने प्रिंट करके आपको दिखाया है इवेंट टेक्स्ट में, जो कि आप यहाँ पर नीचे देख सकते हैं। तो ये क्लाइंट के पास मैसेज गया, जैसे मैसेज जाता है तो हमने मैसेज वापस सेंड करने का भी कोड लिखा हुआ है। तो मैसेज जो रिसीव हुआ वो तो हमारा आ गया एप्लीकेशन के पास, लेकिन एप्लीकेशन भी कुछ मैसेज है जो क्लाइंट को भेज रहा है, तो वह आप देख सकते हैं यहाँ पर। जैसे ही ये हमारा एग्जीक्यूट होता है तो ये जो टेक्स्ट में जो मैसेज लिखा है मैसेज सेंड टू क्लाइंट, ये हमें मिल जाता है अपने क्लाइंट के पास। और क्लाइंट हमारा अभी पोस्ट में है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैसेज सेंड टू क्लाइंट, ये वाला हमें मैसेज यहाँ पर देखने को मिल जाता है, यानी कि अपने क्लाइंट के पास ये मैसेज हमारा आ गया। तो ये पूरा इसका एग्जीक्यूशन है। अब जैसे हम लोग डिस्कनेक्ट करेंगे ये हमारा चलेगा और टर्मिनल में हमें दिखाई देगा कि Websocket डिस्कनेक्टेड इवेंट जो भी होगा वह। तो हम लोग इसमें आते हैं पोस्टमैन में और डिस्कनेक्ट करके मैं आपको दिखाऊँ, देखिए यहाँ पर डिस्कनेक्ट में क्लिक किया, डिस्कनेक्टेड Websocket डिस्कनेक्टेड टाइप जो इवेंट है हमारा वह हमें दिखाई देता है। तो ये है पूरा तरीका इसका काम करने का। अब इसी को आप एसिंक में भी बना सकते हैं, इस पूरे को कॉपी कीजिए और एक बार पेस्ट कीजिए और बस यहाँ पर नाम चेंज कर दीजिए, ये माई AsyncConsumer हो जाएगा। और यहाँ पर भी आपको AsyncConsumer लिखना है और सभी जो हमारे मेथड्स हैं उसमें ए सिंक लिखना है। तो इस तरीके से ए सिंक यहाँ लिख दीजिए और आपको ए सिंक यहाँ भी लिखना पड़ेगा और आपको ए सिंक यहाँ भी लिखना पड़ेगा। उसके बाद आप यहाँ पर सेल्फ डॉट सेंड में यहाँ पर आपको अवेट लिखना पड़ेगा, तो अवेट लिख दिया। और कहीं है क्या, यहाँ पर आपको अवेट लिखना पड़ेगा।
और फिर एसिंक है तो एसिंक के साथ अवेट आपको लिखना पड़ता है, आपको इतना तो पता होगा, हमने एसिंक अवेट बहुत जगह पर पढ़ा होगा। इसको हमने इसको कर दिया सेव। अब देखते हैं ये वाला, ये तो इसको एग्जामिन करने के लिए इसका पहले रूट में बनाना पड़ेगा। तो हम लोग इसको क्या करते हैं, कॉपी पेस्ट करते हैं और इसका रूट चेंज कर देते हैं। इसका रूट हम लोग कर देंगे A C W S A C और ये एग्जीक्यूट करेगा माई एसिंक, ये नहीं माई AsyncConsumer लिख देता हूँ यहाँ पर, माई AsyncConsumer को। जैसे इस पे हिट करेंगे ये माई AsyncConsumer को हिट करेगा और कनेक्शन बनेगा तो ये वाला एग्जीक्यूट होगा, रिसीव होगा तो ये, मैसेज सेंड होगा तो ये, डिस्कनेक्ट होगा तो ये। बाकी सारे काम करने का तरीका जो होता है वो बिल्कुल सेम एज it is, जैसे मैंने बताया बिल्कुल वैसे ही। यहाँ से चेंज कर देते हैं, एस की जगह पर ए कर दिया मैंने, मैसेज सारे क्लियर कर देता हूँ और कनेक्ट में क्लिक करते हैं। देखिए कनेक्टेड हो गया, यहाँ पर आपको मैसेज मिल जाएगा, देखिए Websocket कनेक्टेड और टाइप आपको दिखाई दे रहा है, कनेक्ट हो गया। अब मैसेज भेजते हैं, तो यहाँ पर मैं क्लाइंट हूँ, मैसेज भेज रहा हूँ, इसको हम लोग सेंड करेंगे इसी को, टेक्स्ट को। तो सेंड किया, देखिए सेंड हो गया और हमें रिसीव भी हो गया साथ में। तो जब सेंड किया तो हमारा ये Websocket सेंड चला और यहाँ पर आपको दिखाई देगा मैसेज रिसीव्ड फ्रॉम क्लाइंट और जो भी इवेंट था हुआ, और साथ में मैसेज भी हमने प्रिंट किया तो मैसेज रिसीव हो गया। अभी हम लोगों ने यहाँ पर सेंड करने का भी कोड लिखा तो ये जो मैसेज है ये क्लाइंट के पास सेंड हो गया, तो कि हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर इसको एक्सेस कर सकते हैं प्रोग्रामेटिकली। आप जावास्क्रिप्ट अगर यूज़ करते हैं क्लाइंट के तौर पर तो आप जावास्क्रिप्ट में इसको एक्सेस कर सकते हैं। आप अदर कुछ चीज़ यूज़ करते हैं तो वहाँ पर उसका कोड लिखा होगा Websocket का, तो उसको आप उस तरीके से एक्सेस कर सकते हैं। मैं आपको बताऊंगा फ्रंट एंड कैसे इसमें लेकर आना है, लेकिन अभी नहीं। उसके बाद डिस्कनेक्ट का कोड देखते हैं, डिस्कनेक्ट करके इसको देख लेते हैं। यहाँ पर डिस्कनेक्ट में क्लिक करेंगे, देखिए डिस्कनेक्ट हो गया और यहाँ पर आपको मिल जाएगा डिस्कनेक्टेड। ओके जी, तो ये सारी चीज़ें हो गई और सब कुछ अगर बढ़िया रहा तो ये धीरे धीरे आपको समझ में आ जाएगा। अभी लगेगा कि रिपीट हो रहा है, सेम चीज़ रिपीट हो रहा है, लेकिन ऐसा सोचना नहीं है। कुछ लोग जैसे सोचने का मैं आपको रोक नहीं सकता कि आप लोग मत सोचिए, लेकिन मैं ऐसा कहूँगा कि थोड़ा सा रिपीट होने दीजिए ताकि आप भविष्य में इसको अच्छे तरीके से समझ सकें और कोई समस्या ना हो। तो ये था पूरा कंज्यूमर। अब इस चीज़ को आप अपना अपने दिमाग में डाल लीजिए पूरा, ए सिंक हो या सिंक हो, कब कौन सा मेथड चलता है, कौन सा इवेंट का क्या मतलब होता है, कौन सा मैसेज भेजना हो तो क्या कोड लिखना है, मैसेज रिसीव करना है तो क्या कोड लिखना है, और डिस्कनेक्ट करना है तो क्या कोड लिखना है, ये पूरा दिमाग में डाल लीजिए। तो मुझे उम्मीद है कि हमने इस एक से लेकर चार, ये जो हमने जी एस फोर तक देखा, ये सब इन इनमें सिर्फ यही हमने बातें की हैं दोबारा मतलब रिपीट कर करके। तो मुझे उम्मीद है कि ये आपको पूरी तरीके से समझ में आ गया कि कब कौन सा क्या एग्जीक्यूट होता है, कैसे इवेंट चलता है, इवेंट का कौन सा हैंडलर चलता है और ये इंटरनली कैसे वर्क करता है। इतना आपका क्लियर हो गया। अभी हम लोग आगे जब देखेंगे कि एक्चुअली इसका हम लोग कोड देखेंगे कि एक्चुअली में इसको प्रोग्राम में यूज़ कैसे करना होता है, तो आपको ये कॉन्सेप्ट अगर क्लियर रहेगा तो आप उसको अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। तो इसको दिमाग में बना के रखिए और पूरे कोर्स को फॉलो कीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।